नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। bihar में विधान परिषद का चुनाव होना है, ऐसे में इस बार के चुनाव में पंच और सरपंच भी वोट डालेंगे। जहां आपको बताएं कि इसको लेकर पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने पहले ही ये बता दिया था कि इस बार प्रस्ताव पास किया गया है जिसमें पंच और सरपंच को भी वोट देने का अधिकार दिया जाएगा। ऐसे में अब इस प्रस्ताव को केंद्र सरकार के पास भेज दिया गया है और केंद्र सरकार से मिले इजाजत के बाद bihar में पंच और सरपंच भी अपने मत का इस्तेमाल कर सकते हैं और bihar में होने जा रहे विधान परिषद के चुनाव में अपना वोट दे सकते हैं। ऐसे में इसको लेकर क्या कुछ कहना है पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी का, किस तरह से केंद्र को ये प्रस्ताव भेजे जाने के बाद पंच और सरपंच को लेकर जो वोट देने की उम्मीद है वो जगी है, इसकी पूरी जानकारी आपको देते हैं। बता दें कि Bihar Vidhan Parishad के चुनाव में सरपंच और पंच को भी वोट देने का अधिकार दिए जाने का प्रस्ताव पंचायती राज विभाग के केंद्र सरकार को भेज दिया है। पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने कहा है कि विभाग के प्रस्ताव पर विचार करने के बाद भारत सरकार ने विधि मंत्रालय को निर्देशित किया है। वहीं केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री गिरिराज सिंह ने भी पंचायती राज विभाग के प्रस्ताव पर निर्णय लेने का आश्वासन दिया है। मालूम हो कि उक्त चुनाव में ग्राम पंचायत के निर्वाचन प्रतिनिधि वोट देते हैं। इसके साथ ही Bihar Vidhan Parishad के सदस्यों के चुनाव में सरपंच और पंच को मताधिकार देने का अधिकार देने के मामले में patna हाईकोर्ट ने पंचायती राज विभाग के प्रधान सचिव के पास पक्ष रखने का आदेश दिया है। मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल और न्यायमूर्ति एस कुमार की खंडपीठ ने सुनील कुमार सिंह की ओर से दायर अर्जी पर सुनवाई की। उनके वकील प्रशांत कश्यप ने कोर्ट को बताया कि संविधान के अनुच्छेद 171 और जनप्रतिनिधि कानून की धारा 27(2 के ए से डी में किए गए प्रावधानों को नजरअंदाज किया जा रहा है। उनका कहना है कि पंचायत के मुखिया को मत देने का अधिकार है, लेकिन मुखिया की तरह ही आमजन द्वारा चुने गए सरपंच और पंच को मत देने से वंचित रखा गया है। उन्होंने कोर्ट में सरपंच और पंच को एमएलसी चुनाव में मतदाता बनाने की गुहार लगाई। कोर्ट ने पंचायती राज विभाग के प्रधान सचिव के पास अपनी बातें रखने का आदेश दिया है, जिसके बाद अब इस प्रस्ताव को केंद्र सरकार के पास भेज दिया गया है। तो बता दें कि इससे पहले पंच और सरपंच को एमएलसी चुनाव में वोट देने का अधिकार नहीं था। हालांकि इसकी मांग पहले से ही की जा रही थी। पंच और सरपंच का साफ तौर से ये कहना था कि उन्हें भी जनता चुनकर भेजती है, ऐसे में उन्हें अपने मत का इस्तेमाल करने का पूरा पूरा अधिकार है और इसी को लेकर इस नए व्यवस्था को लागू करने की बात बिहार सरकार की तरफ से कही गई। ऐसे में ये जो प्रस्ताव तैयार किया गया है इसे अब केंद्र सरकार के पास भेज दिया गया है और केंद्र सरकार के पास से मंजूरी मिलने के बाद इसे बिहार में लागू कर दिया जाएगा। और अब बिहार में होने जा रहे एमएलसी चुनाव में पंच और सरपंच भी अपने मत का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।